हेलो दोस्तों कैसे हैं तो दोस्तों आज मैं आया हूँ देहरदुल की एक बहुती फेमस जगा पर जिसका नाम है बुद्धा टेंपल तो आज मैं आपको बुद्धा टेंपल की खुब सूर्ती दिखाने वाला हूँ यहां पर कितनी सांती है वो मैं आपको दिखाने वाला तो बुद्धा टैंपल के अंदर मैं जाओंगा वहाँ पर अंदर वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करना एलाओ नहीं है लेकिन मैं कोशिस करूँगा कि मैं आपको एक्स्प्लेइन कर सकूँ तो दोस्तों यहाँ से हम सीधे अंदर आते हैं यह सामने आप एंटरेंस गेट देख रहे होंगे इसका और लेफ्ट साइट पर यहाँ पर पार्किंग है और पार्किंग के बगल में ही यहाँ पर अगर हम सीध जाते हैं तो यहाँ पर गुद्धा टैंपल का एंटरेंस है तो आप देख सकते हैं यह खुबसूरत टैंपल, बुद्धा टैंपल और इसका जो निर्मान है वो 1965 में शुरू हुआ था और कहा जाता है कि इसको बनने में 3 साल का वक्त लगा था तो दोस्तों यहां से यह जो में एंटरेंस केट है वो है यहां से हम मंदिर के लिए, केमपस के लिए एंटर करते हैं और दोस्तों इसे एसिया का सबसे बड़ा rolling, main rolling monastery भी कहा जाता है मतलब एसिया का सबसे बड़ा बौध मठेया विश्व के सबसे बड़े बौध इस्तूपों में से एक परसित इस्तूप यहाँ पर इस्तिध है जिसका निर्मान 28 अक्टूबर 2002 में किया गया था तो दोस्तों यह आप मंदिर देख रहे होंगे पीछे धिरुदुन वैली की नैचुरल ब्यूटी आपको यहाँ पर दिख रही होगी और इस मंदिर को मैं यहाँ से राइट साइट से मैं आपको यहाँ से इसको गोल्ड राउन में पूरगा पूरा कवरप कराऊंगा और कहां कहां पर कहके चीज़े हैं वह मैं आपको यहाँ पर पूरगा पूरा दिखाने वाला हूँ तो दोस्तों जैसे ही हम मंदिर के क्यांपस के अंदर आते हैं तो सीधे हाथ की तरफ से हम यहाँ पर चलना शुरू करेंगे और मंदिर को देखना शुरू करेंगे तो वहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर एक छोटा सा यह तालाप सा दिखाई देता है जो की बहुत ही खुबसूरत है और इस पर लोग सिक्के डालते हैं और यहाँ पर अपनी मनोकामना यहाँ पर अपनी विसेज मांगते हैं तो बहुत ही खुबसूरत यहाँ पर यह एक छोटा सा तालाप सा बनाया हुआ है जो की बहुत ही दिखने में खुबसूरत है तो आप यहाँ पर आके अपनी फोटोग्राफ्स अगेरा भी ले सकते हैं और सिक्का डालके यहाँ पर आप अपनी वेसेस मांग सकते हैं यह देखो छोटे बच्चे ने आपर सिक्का फेंक दिया है जैसे तो बहुत एक खुबसूरत जगहा है यह और इसके ठीक सामने यह देखिए यहाँ पर यह बैल है लोग इसको बैल को बजाते हैं यहाँ पर काफ़ी अच्छा व्यू है और उसके बिल्कुल बैक साइट पर जो है मंदीर है और यहाँ पर यह आप देख सकते हैं मिंड रोलिंग है यहाँ पर और इसके बिल्कुल राइट साइट पर जैसी हम जाते हैं तो यहाँ पर एक तिप्तियन मार्केट है यहाँ पर एक छोटा सा यह market है तो आईए मैं आपको इस market का थोड़ा सा view दिखाता हूँ और इस market के अंदर आपको खाने पिनी की चीज़ें हैं पर आपको मिल जाएंगी यहाँ पर तिप्तियन food भी आपको मिल जाएंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी आप यहाँ से अपना collection ले सकते हैं collection अगर आप बनाना चाहते हैं तो अपना यहाँ से gifts ले सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं यहाँ पर तिप्तियन culture की जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी और यहाँ पर कपड़े वगएरा भी आपको मिल जाएंगे आप तिप्तियन कपड़े हो या अधर जो कपड़े होते हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे यह आप देख सकते हैं छोटा सा बढ़िया सा मार्केट है और यहाँ पर यह देवलोक हाउस है और यहां से मैं आपको एक पूरा 360 view दिखा देता हूँ जो यहां का जो market है छोटा सा उसका यहां पर बैटने के लिए है खाना पीना आप यहां पर लेके खा सकते हैं और यह पूरा 360 view मैंने आपको इस market का दिखा दिया है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो यहां से हम आगे बढ़ते हैं और आगे बहुत ही खुबसूरत यहां पर यह एक छोटा सा पार्क है और हम अभी मंदिर के बैकसाइट पर आ गए हैं हम मंदिर को पूरा का पूरा गोल घूमते वोए फ्रण पर आएंगे और फिर हम मंदिर के दर्सन करेंगे और यह मंदिर का बिल्कुल बैकसाइड है जहाँ पर दिवार में बहुत ही अच्छी पेंटिंग्स वगेरा यहाँ पर बनी हुई है तिप्तियन कल्चर और बहुत धर्म की चीजे हैं वो यहाँ पर है और सामने एक यहाँ पर मरसडीज गाड़ी है जो की आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर विस्व गुरुप परम पावन चौधवेद अलाई लामा जी के सुब नाम पर हिमाचल राज्य में 24 अपरेल सन 1986 में उनके आउगमन पर उनके परियोग के लिए इसको उनके नाम से इसको रेजिस्टर्ड किया गया था वो इसी में सेयर किया करते थे इधर आने जाने के लिए तो ये मर्सेडीज गाड़ी है जिसे 6 जुलाई 2019 को यहाँ पर इस्थापित किया गया था और उसी दिन दलाई लामा जी का जनम दिन भी पढ़ता है तो उनके जनम दिन के अफसर पर इस मर्सेडीज गाड़ी को यह तो यह दलाई लामा जी का एक उनकी निसानी है यह और दोस्तों यह जो बहुत बड़ी परतीमा है यह गौतम भुजी के जो पहले सिस्य थे पत्म संभव जी उनकी यह यहाँ पर मूर्ती लगाई गई है बहुत बड़ी मूर्ती यहाँ पर उनकी यह लगाई गई है और ज में पद्म संभावजी की मूर्त हैं बढ़ी मूरत लगी buddh Никमी रखे पनाटौम की नगासियां करें रहे हैं 173 कि जो इस्थापित्य कला है और चितरकला वह जापानी उसे प्रेडित है और आप यहां पर बहुत खूपसूरत यहां पर आप पेंटिंग्स और चित्रकला यहां पर आप इस मंदीर में देख सकते हैं तो यहां पर ये स्टूप आप देख सकते हैं, यह मूर्ति आप देख सकते हैं, जो कि अबने आप में बहुत ही बड़ा अट्रक्सन है, और उसके पीछे धिर्धून वैली के जो खूपसूरती है, वो देखने से ही बनती है, तो बहुत ही प्यारा यहां पर यह एक टैंपल ह यहां पर आप आ सकते हैं, अपना समय बिता सकते हैं, अपने परिवार के साथ आएं और यहां पर अपना समय बिता सकते हैं, तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया था कि जो यह बुद्धा टेंपल है, वो एक बौध मठ है, तिप्तियन मठ है, यानि कि यह एक स्कूल है, जहां पर लगभग 500 बौद लामा अपनी सिख्षा दिख्षा ग्रहंड करते हैं तो तिपती समुदाय के चार परमुक विद्यालों में से ये एक है यानि कि चार जो में स्कूल्स हैं उनमें से ये एक है और इसे निगमा कहा जाता है और बाकि जो तीन स्कूल हैं उनको साक्या, जूयू और गेलूल कहा जाता है अगर मैं कुछ गलती कर रहा हूं तो आप मेरे को इसके लिए माफ कर दीजिएगा हो सकता है कि मैं कुछ इसमें गलत भी बोल रहा हूं तो यहां से अब हम मंदिर के अंदर ग्राउंड फ्लोर में हम एंटर करेंगे और यहां पर जो मूर् ह euh जो बहुत धर्म है उसके पर्चार परसार की लिए काफी चीजें उन्होंने करी और उनकी हाँ पर मूर्ती लगी हुई है campus होता है इसमें आप हफ़ते के 7 दिन आ सकते हैं लेकिन जो मंदिर open होता है वो सिर्फ एक दिन के लिए ही होता संडे को और यहां से यह top view से आप देख सकते हैं धिरदुन वैली और यहां पर जो उसका 4th floor है वहां से आप दिरदुन का 360 view आप वहां से ले सकते हैं लेकिन वहां जाना आज allow नहीं था तो इसलिए हमने मंदिर के बाहर से ही आपको जो campus है मंदिर का उसका एक view दिखा रहा हूं यह left side का view है जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही खूपसूरत है और यहां से मैं आपको right side का view दिखाऊंगा वह देखिए सामने से हम लोगों ने अंदर entrance किया था और यहां पर आप सामने देख रहे हैं हट सी वहां पर आप अपने वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले और अब हम मंदिर से बहार जा रहे हैं तो दोस्तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिएगा पीडियो पीडियो झारी